क्वेश्चन में हमसे कहा गया है if 6370 equals to two की पावर m product with five की पावर n product with seven की पावर k प्रोडक्ट विथ 13 की पावर p है तो हमने m plus n plus k plus p की वैल्यू को फाइंड आउट करना है, ठीक है? तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। चलिए अब हम सबसे पहले 6370 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, ठीक है? तो हम सबसे पहले 6370 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, ठीक है? जब हम 2 से 6 को डिवाइड करेंगे तो आएगा 3, फिर जब हम 2 से 3 को डिवाइड करेंगे तो आएगा 1, बचेगा रिमाइंडर 1, 1 और 7 हो जाएगा 17, फिर जब हम 2 से 17 को डिवाइड करेंगे तो आएगा 8, रिमाइंडर बचेगा 1, 1 और 0 हो जाएगा 10, फिर जब हम 2 से 10 को डिवाइड करेंगे तो आएगा 5। अब हम 5 से डिवाइड करेंगे, ठीक है? 5 6 हो जाएगा 30, बचेगा 1, 1 और 8 हो जाएगा 18, फिर जब हम 5 से 18 को डिवाइड करेंगे तो आएगा 3, बचेगा 3, 3 और 5 हो जाएगा 35, फिर जब हम 5 से 35 को डिवाइड करेंगे तो आएगा 7। अब हम 7 से डिवाइड करते हैं, 7 9 जा हो जाएगा 63, 7 1 जा हो जाएगा 7। अब हम दोबारा से 7 से डिवाइड करेंगे, 7 13 जा हो जाएगा 91। अब हम 13 से डिवाइड करेंगे, 13 1 जा हो जाएगा 13। तो यहाँ पर हमारे पास में 6370 का प्राइम फैक्टराइजेशन आ गया two into five into seven into seven into thirteen. तो हमारे पास में 6370 का प्राइम फैक्टराइजेशन आ गया two into five into seven into seven into thirteen. हम इसको लिखेंगे two into five into seven, यहाँ पर टू टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है तो हम इसको लिखेंगे सेवन का स्क्वायर और आगे है इंटू थर्टीन। अब देखिए टू के ऊपर कोई पावर नहीं लगा है तो हम वन पावर लगा सकते हैं, फाइव के ऊपर भी कोई पावर नहीं है तो हम वन पावर लगा सकते हैं, सेवन के ऊपर तो टू पावर लगा है, थर्टीन के ऊपर कोई पावर नहीं लगा है तो हम वन पावर लगा सकते हैं। तो सिक्स थ्री सेवन ज़ीरो हो गया टू की पावर वन इंटू फाइव की पावर वन इंटू सेवन की पावर टू इंटू थर्टीन की पावर वन। लेकिन हमको यहाँ पर क्वेश्चन में गिवन है six three seven zero is equals to two की पावर एम इंटू फाइव की पावर एन इंटू सेवन की पावर के इंटू थर्टीन की पावर पी है, तो उसको भी यहाँ पर लिख लेते हैं। लिखते हैं six three seven zero equals to two की पावर एम इंटू फाइव की पावर एन इंटू सेवन की पावर के इंटू थर्टीन की पावर पी। ये हमको गिवन है तो इसके आगे हम गिवन लिख भी लेते हैं, ठीक है।
देखिए यहाँ पर डॉट्स लगे हुए हैं, डॉट्स मल्टीप्लाई को शो ऑफ कर रहे हैं, तो हमने डॉट्स की जगह पर यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन लगा लिया, ठीक है। चलिए अब हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं, ठीक है। हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे क्योंकि यहाँ इन दोनों जगह पर हमने 6370 का प्राइम फैक्टराइजेशन लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए अब हम 6370 के इन दोनों प्राइम फैक्टराइजेशन को कंपेयर करते हैं। तो चलिए यहाँ से कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमारे पास में है टू की पावर वन और यहाँ पर हमारे पास में है टू की पावर एम, तो हमारा एम हो जाएगा वन। तो हम लिखेंगे ऑन कंपेयरिंग, कंपेयर करने पर हमारा m आएगा वन, तो हम लिखेंगे m is equals to one. तो जब हम फाइव की पावर्स को कंपेयर करेंगे, यहाँ पर फाइव की पावर है वन, यहाँ पर है फाइव की पावर n, तो n हमारा हो जाएगा वन, तो हमारा n हो जाएगा वन। फिर जब हम सेवन की पावर्स को कंपेयर करेंगे, यहाँ पर सेवन की पावर है टू, यहाँ पर सेवन की पावर है के, तो हमारा k हो जाएगा टू, हमारा k हो जाएगा टू। फिर जब हम थर्टीन की पावर्स को कंपेयर करेंगे, यहाँ पर थर्टीन की पावर है वन, यहाँ पर थर्टीन की पावर है पी, तो हमारा पी हो जाएगा वन, तो हमारा पी हो जाएगा वन। चलिए अब हम m plus n plus k plus p निकालेंगे, ठीक है। हम m plus n plus k plus p निकालेंगे, ठीक है। देखिए हमारा m है वन, तो हम m की जगह पर वन को पुट अप करेंगे, ठीक है। फिर प्लस है तो लगाएंगे प्लस, फिर यहाँ पर है n, n हमारा है वन, तो हम n की जगह पर लिखेंगे वन। फिर यहाँ पर प्लस है तो लगाएंगे प्लस, फिर यहाँ पर है k, k हमारा है टू, तो हम k की जगह पर लिखेंगे टू। फिर प्लस है तो लगाएंगे प्लस, फिर है p, p हमारा है वन तो लगाएंगे वन। तो यहाँ पर हमारा m plus n plus k plus p आ गया one plus one plus two plus one. One plus one होता है टू, टू प्लस टू हो जाएगा फोर, फोर प्लस वन हो जाएगा फाइव, तो यहाँ पर आएगा फाइव। तो यहाँ पर हमारा m plus n plus k plus p आ गया फाइव। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।